दोस्तों अगर आप एक दुकानदार हैं और qrcode पे आप पैसा लेते हैं कस्टमर से तो आपको सावधान होने की जरूरत है, क्योंकि कस्टमर जो है सो आपको हजारों रुपया का चूना लगा के जा सकता है। तो मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ ये मैं सबूत के साथ आपको दिखाऊंगा। ऐसा नहीं है कि मैं कुछ भी बोल रहा हूँ और आप सुन रहे हैं। पहले आप सबूत देख लीजिए कि नुकसानी क्या हो सकता है, फिर हम आगे की बात करेंगे आपको क्या करना चाहिए, क्यूआर पे पैसा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। तो इसके लिए हम चले जाते हैं अपने मोबाइल पे। मोबाइल पे जाने के बाद हम अपने अकाउंट को यहाँ पे लॉगिन करके आपको सबसे पहले सबूत दिखाएंगे। तो दोस्तों जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे मैंने अपने मोबाइल बैंकिंग को यहाँ से लॉगिन कर लिया है। सबसे पहले मैं आपको अपना स्टेटमेंट दिखाता हूँ, फिर आपको समझ में आएगा कि सही में पैसा लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। यहाँ पे मैंने दो दिन पहले पैसा लिया था और वो स्टेटमेंट मैं आपको दिखाऊंगा, क्योंकि ये आज का नहीं है, दो दिन पहले का है, तो मुझे इसके लिए स्टेटमेंट को दो दिन पहले जाना होगा देखने के लिए। ठीक है, ये मैंने पैसा जो लिया था ये चार तारीख को पैसा लिया था, मैं दो दिन के बाद वीडियो बना रहा हूँ। देख लीजिए, यहाँ पे दिखाता हूँ मैं आपको। तो दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे आप देखेंगे तो ये मैंने पैसा लिया हुआ है, पांच हजार रुपया किसी ने मुझे भेजा है, यहाँ पे फिर से किसी ने मुझे पांच हजार भेजा है और यहाँ पे फिर से किसी ने मुझे पांच हजार भेजा है। यानी कि ये पैसा जो आया है ये स्कैन करके मेरे मोबाइल पे आया है। और यहाँ पे देखेंगे तो इसके बाद एक सौ बारह रुपया दस पैसा कटा हुआ है, ये तीनों बार कटा हुआ है। यहाँ पे देखेंगे तो यहाँ भी कटा है, इसके बाद यहाँ भी कटा है और ऊपर भी आपको दिख रहा होगा यहाँ भी कटा हुआ है। यानी तीन बार पैसा भेजा पांच पांच हजार करके और मेरे अकाउंट से पैसा कटा है एक सौ बारह रुपया दस पैसा। दोस्तों अब हम समझते हैं और इसका कारण क्या है, क्यों मैं आपको बोल रहा हूं qrcode पे पैसा नहीं लेने के लिए, और अगर आप लेते हैं तो आपको क्या करना चाहिए।
और इसका कारण क्या है?
चलिए सबसे पहले हम इस चीज को समझते हैं। यहाँ पे देखिए होता यह है कि लगभग सवा दो रुपया आपका कटता है। अगर कोई अपने phone pe या google pe से आपके scaner पे पैसा भेजता है, किस स्थिति में पैसा कटेगा, तो जब वो credit card से आपको पेमेंट करेगा। दोस्तों होता यह है कि ज्यादातर पेमेंट आजकल जो है वो credit card से लोग करने लगे हैं, क्योंकि रुपया credit card लोगों को आसानी से मिल मिल जाता है और ये जो है सो phone pe के साथ बड़ी ही आसानी से लिंक हो जाता है और phone pe से पैसा चला भी जाता है। देखिए दुकानदार को क्या है, पैसा लेने की आदत पड़ी हुई है qrcode पे, तो वो लोग करता क्या है कि कोई भी आया तो ठीक है आप qrcode पे पैसा भेज दीजिए, और दुकानदार को ये पता नहीं होता है कि वो जो पैसा भेज रहा है credit card से पैसा भेज रहा है या फिर अपने बैंक अकाउंट से पैसा भेज रहा है। अगर वो बैंक अकाउंट से पैसा भेजता है तो आपका एक भी रुपया नहीं कटता है, लेकिन वहीं पे अगर वो credit card से आपको पैसा भेज देता है तो आपको मैसेज भी आएगा पूरे पैसे का। कहने का मतलब ये हुआ कि अगर वो आपके अकाउंट पे दस हजार रुपया भेजता है तो आपको मैसेज मिलेगा दस हजार का, आपको लगेगा कि हाँ दस हजार मेरे अकाउंट में आ गया है। लेकिन वहीं पे अगर आप स्टेटमेंट चेक करेंगे तो उसमें देखेंगे कि आपका जो है सो सवा दो रुपया के हिसाब से वहां पे एक पैसा कटा हुआ है, यानी कि वो डायरेक्ट आपको नुकसान हो सकता है। यहाँ पे अगर मैं बात करूँ अपनी, तो जैसे कि पांच हजार में आपने देखा कि एक सौ बारह रुपया कटा हुआ है, तो वहां पे आप दस हजार में जोड़ लीजिए कितना कटेगा, यानी कि लगभग दो सौ पच्चीस रुपया कटेगा। तो इस चीज से आपको भी थोड़ा सावधान होने की जरूरत है। अगर आप पैसा लेते हैं तो पैसा लेने के लिए मना नहीं, आप पैसा लीजिए, लेकिन देखिए इसका और दो तरीका है, इसको भी समझ लेते हैं। पहला ये होता है कि आप credit card से जो पैसा लेते हैं ये सर्विस को आपको अगर इनेबल करके रखे हैं तो ही आपके अकाउंट पे पैसा आएगा। तो आप दो तरीका है, या तो आप पैसा लेते हैं तो आप अकाउंट को चेक करके उसके बाद उस किसी कस्टमर को वेरीफाई हो जाइए, इसके बाद उसको जो है सो पैसा दीजिए, या फिर सामान का पैसा है तो आप वहाँ पे वेरीफाई हो जाइए। लेकिन वहीं पे अगर आप चाहते हैं कि कोई credit card से आपको पेमेंट ही ना कर पाए तो इसके लिए जो है सो आपको उस सर्विस को डिजेबल करवाना पड़ेगा। आप जिस चीज का क्यूआर चलाते हैं, phone pe का चलाते हैं तो phone pe में जाके उसको डिजेबल कर दीजिए। तो क्या होगा, जब भी कोई credit card से पैसा भेजने की कोशिश करेगा तो आपके scaner पे पैसा जाएगा ही नहीं। तो दोस्तों ये थी आज की जानकारी। I hope आपको कुछ नया सीखने को मिला होगा। जानकारी अच्छी लगी हो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, या फिर अगर आप मुझे फेसबुक पे देख रहे हैं तो फॉलो भी कर सकते हैं।